एग्जाम्पल नंबर टू एग्जाम्पल नंबर टू और एग्जाम्पल नंबर टू में हम कहते हैं पर्चेज और एन एसेट ठीके ना पर्चेज ओफ एन एसेट ओन इंस्टाल्मेंट्स पर्चेज ओफ एन एसेट और इंस्टाल्मेंट्स पहले हमने जो एग्जाम्पल करी उसमें हमने लोन और इंस को देखा अब जू म दूसरी एक्जाम्पल कर Ellis उसमें हम यह दीए कि कोई 대해서 अगर हम पट्रीस करते हैं तो इसके लिए क्या करते हैं पर्चेज helping इससेट और अन्स्टॉल्मेंट्स इंस्टॉल्मेंट्स पर किस तो पर अगर पट्चेस करते हैं ठीक है अच्छा लेट से अगीन हम यह कहते हैं कि मिस्टर एक बंदा है उसने जो है ना वह पांच लाक रुपे का एक एसेट पर्चेस किया मिस्टर एने पांच लाक रुपे का एक एसेट पर्चेस किया कोई चीज पर्चेस करी गाड़ी ठीक है ना या कोई भी चीज पर्चेस करी 5,000,000 रुपए गी लेकिन ये जब वो चीज खरीद ने गया तो इसके पास पांच लाक रुपए नहीं थे तो इससे मुला आर मैं ये चीज किस्तों पर खरीद लेता हूं ठीक है अब ये लेट से गाड़ी है तो ये गाड़ी के डीलर के पास गया बो कैश प्राइज रुपए दो और गाड़ी ले जाओं कैश प्राइज का मतलब होता है इस चीज की अभी 5,000,000 रुपए गाड़ी बिए बाड़ी ओड़ी है पास्लाक रुपए दो कैश गाड़ी ले जाओ वाड़ी आपकी ये कैलाती है कैश प्राइस कभी कबार ऐसा होता है पैसो की लिमेटेशन की वजह से हम कैश में कोई चीज भरिथ करीड नहीं सकतें जिस तरना से प्लॉस केस्टे होती हैं गारी में किस्टे होती हैं औसकेस में क्या होता है उसकेस यहमES där नहींrif तो इल ने बोला चलो सब्सक्राइब तुमारे पहारे प teddy रुप्य ना तो डी लर ने गारी के डी लर ने तुम्हें ये कहा कि चलो सहज्य है तो भार पास राक रुप्य नहीं है तो तुम मुझसे यह छीज किस्तों पर खरीद लो इंस्टॉल्मेंट्स पर खरीद लो और उससे आपके साब ने एक टर्म रखी 40 परसेंट दाउन पेमेंट 60 परसेंट इंस्टॉल्मेंट्स इंट्रेस्ट टेन परसेंट एप्लीकेबल तू इयर रीपेमेंट तू यह रीपेमेंट तू यह रीपेमेंट तर्म गारी की टीलर ने यह बोला के चलो तुम्हारे बास पांस राक रुपे नहीं है खेर कोई मस्टा नहीं है मैं तुम यह चीज किस तो पर बेज देता हूं तुम 40 परसेंट डाउन पेमेंट करना 60 परसेंट इंस्टॉल्मेंट में ले लेना दो साल दूंगा तुम्हें रीपेमेंट करने के लिए 10 परसेंट का इंटरस्ट लगेगा क्या हाँ परियर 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 कई भी कुछ नहीं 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 का वह परियर ही होगा वह एक्जैम्बेंट में अब यह जीरो लेट से आज का दिन हैं मुझे बता हैं अगर यह पंधा आ ही पूरी की पूरी गड्य खरीड लेता तो तो यह मिलती इस फिकान का दूंदा 동안 कर दो और इसको हम क्या कहता हैं कैश क्राइस के इसके पास बहुत नहीं थे डीला नहीं बोला कि तुम चालिस पर 70 डान पेयमेंट दे लो मैं मतलब की होता है कि जब तब तुम पांच लाग रुपे की चीज खरीद रहे हो तो वो बुला कि किस स्थिदी कर तुम बात में देखेंगे पैसे सब दे देनां सब्लबाद 40% पैसे तो कमस कम आच दे दो डाउन पैमेंट होता है जो मैं कोई किस्तों पर खरीटता हूं अब तब उसी वक्त देता हूं मतलब वह चालिस परसंट अगा 5 लाग मुझे मुझे न देना पड़ेंगे तुम्हे अभी के अभी मुझे है.. चलिए पांच लाग नहीं है दो लाज रुपए तो है ना हम ना कि तो मुझे अभी के अभी दो कि ठीक है उसके पशे दो लाव होंगे वह एगरी कर किया पांच लाग बट बढ़ी अमाट बढ़ दो लाग उसके मुकाबले में तो आजह से भी कम नहीं तो डीने ने कहा कि 5 इनलाग के नहीं तेंहें तो बचे कितने आ मे कि इसकी परसंड रुपय-डीजीib ना फृटा इसकी माईक से घर देता हूं इस किमर्षटER रुपै की में किस्टे कर देता हूं आज़े किस्ते करवा रहा था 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 और WATER मैने कैश नहीं लिया लेकिना मैंने कैश्ट भी लिया वृटार ही दो भी best करना मता बिल्कुल, तो मैं इसको लिख देता, लोन भी लिख सकते हैं इसको, य हने कि पांस लाकी गारी मेंसे दो लाक नकँज दे दिए, बच गिया तीन लाक, उसका वधार करा लिया, दीने ने बुला कि मुझे तो जो है न, वो तुम, पहले साल के आखिर में पहले साल के आखिर में लेट से तुम जो है रहा है वो मुझे डेल लाक रुपए दे देना पहले साल के आखिर में डेल लाक रुपए दे देना इसको हम कहते हैं री पेमेंट नंबर वन और डीले ने कहा बाकी पैसे बाकी पैसे देड़ लाग नहीं बोले बाकी पैसे यह टूपर देने कितने पैसे यह टूपर देने किसने बोला डेड़ लाग डेड़ लाग किसने बोला मना किया ना यह टूपर कितने पैसे देने हैं बाकी पैसे उधार कितने का था तीन लाग का पहले साल के आखर में कितने देने हैं यह टूपर कितने देने हैं उधार कितने का था तीन लाग यह टूपर कितने देने हैं ब बाखी पैसे देने हैं अब देखो होगा क्या तीन लाग रुपे का उधार वैना डीलों ने क्या बोला था दस परसंट का इंट्रेस्ट लूँगा तो इसका मतलब यह हो गया कि यह नमबर जीरो से यह नमबर वन के बीच का 30,000 का इंट्रेस्ट बना? तीन लाग 30,000 बन रहे हैं? इसने यह नमबर वन पर कितने लोटा है? यह जो यह देर्ड लाग रुपे लौटा रहा है इसमें से 30,000 रुपे इंट्रेस्ट है और एक लाख वीस हजार रुपे उन तीन लाख में से हैं जो इसने उद्धा लिया था तो बच कितना गया एक असी बच गया अब यह टू पर कितने देगा इस वह क्या एक लाख अजार होंगे यह नंबर वन से टू के बीच का भी तो इंट्रस्ट होगा यह तो यह तू पर जब यह पैसे देने जायगा ना ओधन नाइन्यटीएइफ इडाओं fak bon की एमके कर देखें रुखें पांच लाक प्रूपे कर ये पांच नाक की गारी थी तैने को तैयार हूं मैं तुम से दस परसंद का इंट्रस्ट ढूंगा ठीक है य्यां आ यह वापस तक है देखें पांच लाख रुपए का ये पांच राक रुपए की गाडी थी पांच लाक रुपए की गाडी gy ती इस व Leonis लिए अब मेरे उसी हैं पेकर दिये तो बजगए तीन लाक रुपए दीना ने बूला कि मैं तो मैं उधार देने को तैयार हूं मैं तो मैं यह चीज़ किस्तों पर बेशने को तैयार हूं अलबता मैं तुम से 10% का इंट्रेस्ट हूंगा तो हुआ यह चीज़ियर्ट से आयर नमटर 1 के बीच इंट्रेस्ट तीन लाग पर 10% यानिके 30,000 रुपई बना अब 3,000,000 3,000 तीन लाग 30,000 रुपई हो जाते हैं तो 3.30000 रुपय में से इयर नमबर 1 पर देश्ड में लाख रुपय दिए जब आधि इए गए तो 3.000820 लाग माइनस करो और तो एक लाग असी हज़र बच गे सब्सक्रूंत वैए उबन से यह नमबर 2 के बीच का भी उस पर 10 पर संट अठरा अचासाल का इंट्रेस्ट लगेगा और फिर जब वह वापस करने जाएगा जब वह वापस करने जाएगा तो वह नाइटी एट थाउसन मजीद रीपे करेगा और उसके पास फिर यह कहानी खतम होगी सही है अब इससे हम कुछ चीज़ें यहां पर लिखते हैं देखो नमबर वन गारी की कैश प्रैस कितनी थी पाँच लाग कैश प्रैस का मतलब यह है कि अगर कोई बंदा उसी वक्त नकट सारे पैसे दे कर गारी हासिल कर ले एसेट हासिल कर ले तो उसको जो पैसे पे करने पड़ेंगे उसको हम कैश प्राइस कहते हैं ठीक है स्क्राइस कर नहूंँ इस पर्चाइस का उसे एंडियरार को बंदा देन से उस्टर्य मेंड़्यां लौन प्रड़्या खाने सब्डाशिज अग्राइस का श्राइस का गारर्ण पर्णवित आंग बंदाल न्यल्म्त अग्ड़र्ण पर्षिए उस्टों और स्ट्य हैं इस अब डिसस अब टोटल पेमेंट्स पर्चिस रॉन इंस्ट्राल में इंस्ट्राल्मेंट बेसे अगर मैं गाड़ी इंस्ट्राल्मेंट की बनियात पर खरीगता हूं तो मुझे टोटल कि तरह पैसे पे करना पड़े 548 तोटल पेमेंट्स एफ कार इस पर्चिस्ट ऑन इंस्ट्राल्मेंट बेसेस देखो मुझे दुकानदा ने दो आप्शन दिये थे दुकानदा ने दो आप्शन दिये थे उससे बुला था या तो पास्टा क्रुपे दो गाड़ी ले जाओ या उसने यह आप्शन दिया था कि गाड़ी किस्तों पर ले जाओ मैंने उसको बुला किस्तों पर देड़ो गाड़ी तो उससे मुला लाओ डाउन पेमेंट डुक उससे मुझसे दो लाक रुपे की डाउन पेमेंट मांगी ले जाओंस की केस्तों दो लाक रुपे की डाउन पेमेंट मांगी फिर रेक साल गुछनणा जब पहला साल गुजर गया तो यह एक हैंट लिपेमेंट मांगी फिर वापस से एक और साल गुजर गिया तो से 198 थाउजन और मांगे तो कितने मैंने टोटल फाइफ फॉर्टी एट थाउजन ठीक है अच्छा उसके बाद मुझे बता हूँ डाउन पेमेंट कितनी है यहीं नाद 4060,00 ल॓न कितना है 2017 अच्छा मुझे बता हूँ इंटरस्ट कितना है थि धेंट preferred चैप। अगर वो जो शेडिल बनाया है ना पहले साल का थीस शाँ आज नं दूसरे सार अठाराँ जार 48,000 ठीक है क्या मैं यह कह सकता हूँ interest interest is equals to repayments minus known कि इच्छे सवाल में पड़ा था repayments is equal to loan 1 century Thealım मैंने iorn of the यहां पर इस सवाल में आप repayments क्या-क्या कर रहे हो कि एक आपकी nämे में और गेडर्ञ की इसवामन कितनी है uhoda 198,000 की 200 रिपेमेंट्ट यह यह न लोन कितना है देखो किया डिफ्रेंस कितना आता है जाने कि आपका जो डिफ्रेंस है वो इंट्रस्ट है ना सब्सक्राइब करने के लिए अगर डिफ्रेंट से लोन माइनस कर दू तो इंट्रस्ट आ जाता है सब्सक्राइब डिफ्रेंस का लिए थम अरय स्ब्सक्राइब टॉ सब्सक्राइब तर्फ इंट्रेंस कउ तो लिए ट्रॉ से ब्लॉ सक्राइब works तो grains the ट्लonnनव ai नियन कैश्ष तॉ रीपेमेंट्स कितनी है देड़ लाख और 198,000 डाउन पेमेंट्स कितनी है दो लाख और कैश प्रैस कितनी है इसका डिफ्रेंस भी क्या आएगा 48,000 यह इंट्रस्ट आजाएगा लुपार्गिरी वेंट्स कितना है कि अजा आएगा प्रिफ्र आएगा रिफ्रागत二 । âte प्युपार्ग आएगाlor अव्राग घाएगा मntवी चाहर ना आएगागी धिय। हाँ भई कुछ समझ में आया अब जैसे हमने पिछली एक्जाम्बल में किया था इसी तरह से इसी एक्जाम्बल में काम करते हैं और वो काम यह करते हैं कि इसी एक्जाम्बल से एक सवाल बनाते हैं मिसाल के तोर पर आपके पास एक question आए एक सवाल आए क्या आप cash price बताओ cash price को मैं unknown छोड़ा हूँ cash price को unknown छोड़ा हूँ और उपर वाले ही डेटा से सवाल बना रहा हूँ तो इवेंचियल आंसर क्या होगा पांच लाग आपको जो है ना वो डाउन पेमेंट बता दी है कितनी है बही दो लाक cash price में से डाउन पेमेंट हटाते तो क्या आते है लोन नहीं पता आपको यह बता है वह कि पहली जो रीपेमेंट थी ना वो डेड़ लाक रुपे थी जो दूसरी रीपेमेंट थी ना वो नाइटी एट थाउसन थी दस परसंट का रीट है क्या cash का इस बता सकते हो कैसे हाँ कैसे लोन की अमाउन लोन की अमाउन किसके बराबर होती है प्रेजेंट वैल्यू ओफ रीपेमेंट के तो अगर मैं डेड़ लाक और नेटी एट थाउसन की प्रेजेंट वैल्यू नेका लूंगा तो लोन आ जाएगा लोन में डाउन प्रेड़ मेंट करूंगा तो क्या आ जाएगा दस पर्संट का रेटर लोन की अमाउंट अगर धुन नी होना यह वन पर जो डेड़ लाक है उसको यह वन से यह जीरो पर लेकर जाना है किते साल पीछे लेकर जाना है तो लिख देते हैं डेड़ लाक डिवाइड बाई 1 लाक प्लेस 10 परसंट पावर इन यहनन में तूपए 198 तौजन है इसको कितने साल पीछे लेकर जाना है तो लिख देते हैं 198 तौजन ए डिवाइड़ बाई वाइन प्लेस 10 परसंट पावर ने बताओ कितना आत है चैक करो जब तीन लाक आ रहे है आरे ने दिम्ला और हम यह जानते हैं कि cash price minus down payment is equals to loan और इस हिसाब से cash price is equals to loan plus down payment यानि कि cash price is equals to 3,00,00,00 प्लस 2,00,00 यानि कि 5,00,00 कि दूम हाज कि दूम है this झाल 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 झाल